हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज का प्रश्न जो है बहुत ही अच्छा है। Factorial के दो प्रश्न लिए गए हैं और इसके बाद तीन और वीडियो आएंगी Factorial की, ठीक है। तो Factorial के किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं और कैसे आप उसका आंसर बता सकते हैं, तो बारी-बारी से आप लोगों को चार वीडियो में बताया जाएगा। छोटी-छोटी वीडियो होंगी और अच्छे से देख लीजिएगा। यहाँ पर लिखा है एक सौ उनतीस Factorial. तो Factorial का साइन आप लोग जानते होंगे, इस तरीके से बनता है, एक साइन ऐसा होता है, ठीक है। तो ये दो साइन हैं इस तरीके से। कोई संख्या लिखी जाती है जैसे पाँच Factorial, तो ऐसे लिखेंगे, ये होगी संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर वैसे ही लिखा है एक सौ उनतीस Factorial में इकाई का अंक क्या होगा, इकाई अंक बताना है। तो इसका इकाई अंक, तो इससे पहले आप लोगों को बता दें, पाँच संख्या Factorial पाँच से लेकर और अनंत तक, चाहे जितनी बड़ी संख्या हो आपकी, ठीक है, चाहे एक सौ उनतीस Factorial हो या कुछ भी हो, उसका इकाई अंक सदैव जीरो ही आता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इकाई अंक क्या हो जाएगा, जीरो, इकाई अंक जीरो हो जाएगा। जैसे कि जैसे हम बता रहे हैं फाइव Factorial लिखा हुआ है, पाँच Factorial, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं पाँच गुणे Factorial. अगर नहीं आता आप लोगों को तो बता देते हैं, अच्छे से देख लीजिएगा। जितना Factorial होता है उसको उल्टी यानी कि कम घटते क्रम में लिखना है और गुणा करते हुए नीचे की तरफ जाना है और लिख देना है। इस तरीके से गुणा करेंगे। पाँच चक्कू बीस, और बीस यहाँ साठ, और साठ दूना एक सौ बीस, ठीक है। तो एक सौ बीस आया, इकाई अंक देख रहे हैं यहाँ पर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। ऐसे ही छः Factorial करेंगे या सात Factorial करेंगे, उसका भी इकाई अंक जो होगा लास्ट का गुणा करते हुए जाएंगे घटते क्रम में, तो इकाई अंक जीरो ही मिलेगा। चलिए यहाँ पर लिखा है चार, तो फोर Factorial का इकाई अंक क्या होगा, चार Factorial लिखा है, ठीक है। तो चार Factorial को घटते क्रम में लिखेंगे, चार गुणे तीन, तो चार Factorial जो होता है इसको ऐसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। घटते क्रम में लिखना है और गुणा कर देना है। चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस वन जा चौबीस ही रहेगा। तो चौबीस में इकाई अंक यहाँ पर कितना हो गया, चार। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक से एक Factorial से और चार Factorial तक जितने भी नंबर्स आएंगे, दो Factorial, तीन Factorial, सभी को घटते क्रम में लिखेंगे और उनका अलग-अलग इकाई अंक आएगा। लेकिन Factorial पाँच से लेकर Factorial पाँच से लेकर अनंत तक, इनफाइनाइट तक, Factorial तक, ठीक है, किसी भी संख्या का इकाई अंक पता करेंगे तो सदैव आपको जीरो ही मिलेगा, ये ध्यान रखना है। तो आज की वीडियो में छोटी सी जानकारी थी, दो अलग-अलग प्रश्न थे, इसका मान जीरो होगा, कहाँ से चेंज नहीं होगा, दोनों चीज़ें मैंने डिस्कस कर दी। आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।